हम सभी को मालूम है कि अंडे से मसल बिल्ड होते हैं, अदर माइक्रो मैक्रो और स्ट्रेंथ ट्रेनिंग भी जरूरी है, क्योंकि अंडे में होता है प्रोटीन। 3.6 ग्राम्स प्रोटीन आपको व्हाइट में मिलेगा और 2.7 ग्राम आपको योक में मिलेगा। पर क्या उसको कच्चा खा लेना सही है? प्रोटीन तो हम सबको पता है अंडे में होता है, अदर विटामिन मिनरल्स भी होते हैं, गुड फैट भी होता है, तो क्यों ना वो लिक्विड स्टेट में है। हमको ऐसा लगता है, किसी किसी को ऐसा लगता है कि वो लिक्विड स्टेट में रहता है जब अंडा कच्चा रहता है, तो उसको फोड़ो, 6-7 अंडे पी जाओ, तो लिक्विड ज्यादा अच्छे से डाइजेस्ट होता है, ज्यादा जल्दी डाइजेस्ट होता है as compare to solid state of egg. ऐसा लगता है बहुत लोगों को, क्योंकि हम अगर 6 से 7 अंडे खा लें, होल एग खा लें सॉलिड स्टेट में, उसको पका के, तो हमको ब्लोटेड फील होता है, हमको भरा भरा लगता है, हमारा पेट भरा भरा लगता है। तो क्यों ना उसको पहले ही पी जाएं ताकि वो डाइजेस्ट अच्छे से हो जाए, ताकि हमको ब्लोटिंग टाइप की फीलिंग ना आए, ताकि हमारा पेट भरा भरा ना लगे और हम और ज्यादा और सारी चीजें खा सकें। तो यहां पे आप शायद गलत हो। देखते रहिए इस वीडियो को एंड तक। This is Shivam Dube signing into YoFitnessStories and I am back with another video. तो क्या कच्चा अंडा खा लेना सही है? आसानी होती है ना यार, मार्केट से लाया फोड़ के खा लिया, नहीं तो मार्केट में ही फोड़ के खा लिया। कौन इतनी मेहनत करे, घर पे लाओ, उसका ऑमलेट बनाओ या फिर उसको बॉईल करो या फिर स्क्रैम्बल्ड एग उसको बना के हम लोग खाओ। पर क्या आप लोग जानते हो पहला इसका ड्रॉबैक, आपने अगर कच्चा अंडा खाया तो आपको उस अंडे का 50% प्रोटीन तो मिलेगा ही नहीं, आपकी बॉडी उस 50% प्रोटीन को एक्सेप्ट ही नहीं करेगी। 6 रुपए का अंडा आप खा रहे हो, 3 रुपए का ही प्रोटीन उसमें मिल रहा है आपको, 3 रुपए वेस्ट हो रहे हैं आपके, 3 रुपए का प्रोटीन वेस्ट हो रहा है आपका। तो ऐसा क्यों होता है? 6 लोगों पे एक स्टडी हुई थी जिनमें से 3 लोगों को कच्चे अंडे खिलाए गए और 3 लोगों को पका के अंडे खिलाए गए। और जब टेस्ट के रिजल्ट सामने आए तो वो जो 3 लोगों ने पके हुए अंडे खाए थे उनकी बॉडी में 90% प्रोटीन उन अंडों का अच्छे से एब्जॉर्ब हो गया, और जिन लोगों ने कच्चे अंडे खाए थे उन लोगों की बॉडी में 40 टू 45% प्रोटीन ही उस अंडे का एब्जॉर्ब हो पाया। तो सोचो कितना प्रोटीन आप वेस्ट कर रहे हो। 7 अंडे खा रहे हो अगर, तो 7 अंडे में से आधा प्रोटीन ही आपको मिल रहा है, बाकी 7 अंडे का जो आधा प्रोटीन है वो वेस्ट हो रहा है। दूसरा पॉइंट, आपने सुना होगा ना कि यार बालों के लिए अच्छा होता है अंडा, स्किन के लिए अच्छा होता है अंडा। तो वो अच्छा क्यों होता है अंडा? क्योंकि उसमें होता है बायोटिन। एग यॉक में आपको मिलता है बायोटिन। तो जब आप अंडे खाते हो तो आपको बायोटिन मिलता है, आपके स्किन के लिए हेल्दी है, स्किन रैशेस नहीं होंगे कभी, आपके बालों की ग्रोथ के लिए अच्छा है। लेकिन अंडे के अंदर ही यॉक में हमको मिलता है बायोटिन और एग व्हाइट में होता है एविडिन, बायोटिन का दुश्मन। एविडिन प्रोटीन भी हमको अंडे में मिलता है क्योंकि वो मिलता है एग व्हाइट में। हम जब अंडे खाते हैं तो हमारी बॉडी में दोनों प्रोटीन एक साथ जाते हैं, लेकिन अगर आपने कच्चे अंडे खाए हैं तो एविडिन क्या करता है, बायोटिन का एब्जॉर्प्शन ब्लॉक कर देता है, बायोटिन की डाइजेशन ब्लॉक कर देता है, उसके साथ जुड़ के, उसके साथ बाइंड होके बायोटिन को वो पकड़ लेता है और उसका एब्जॉर्प्शन नहीं हो पाता है। तो बायोटिन डेफिशिएंसी वैसे तो सबकी बॉडी में नहीं होती है, कुछ लोगों की बॉडी में होती है।
लेकिन अगर आप अंडे खा रहे हो कच्चे तो एविडिन नाम का प्रोटीन, वो जो बायोटिन आपकी बॉडी में है, उसको पकड़ लेगा, उसका डाइजेशन नहीं होने देगा, उसका एब्जॉर्प्शन नहीं होने देगा, और फिर चांसेस हैं हेयर फॉल के, स्किन रैशेस के, स्किन रिलेटेड इशू आपको हो सकते हैं। तो भाई पका के खाओ, एविडिन का असर कम हो जाता है जब अंडे हम पका लेते हैं, बायोटिन का असर बढ़ जाता है आपकी बॉडी में, दोनों प्रोटीन बहुत अच्छे से डाइजेस्ट होते हैं। गाइस तीसरा पॉइंट है बैक्टीरियल इन्फेक्शन। सैल्मोनेला नाम का एक बैक्टीरिया अंडे में होता है। वैसे तो ये दस हज़ार अंडों में एक ही पाया जाता है, पर क्या फ़ायदा, क्या पता ऐसा हो कि आप जो कच्चा अंडा खाने वाले हो, जो खा रहे हो, वही दस हज़ार में से वो एक अंडा है जिसमें सैल्मोनेला बैक्टीरिया है। तो बैक्टीरियल इन्फेक्शन होने के चांसेस हैं, वैसे तो बहुत कम है, पर रिस्क क्यों लेना, पका लो उसको तो सैल्मोनेला बैक्टीरिया मर जाएगा और फिर आप खा सकते हो। आपके डाइजेशन में प्रॉब्लम आएगी, आपको डायरिया तक हो सकता है, बहुत सारे केसेस में आपको हॉस्पिटल तक जाना पड़ सकता है, ऐसा देखा गया है। तो भाई पका लो तो वो बैक्टीरिया, जैसे हम अंडे को उबालते हैं पकाते हैं तो वो बैक्टीरिया किल हो जाता है। इवन उसके साथ भी और जो बहुत सारे बैक्टीरिया हैं जो आपकी बॉडी में इन्फेक्शन क्रिएट कर सकते हैं, जो आपकी बॉडी में आपकी बॉडी के लिए हार्मफुल हैं, वो सारे बैक्टीरिया किल हो जाते हैं। तो भाई बहुत सारे फायदे हैं अगर आप अंडों से बच जाते हो, अगर आप उस अंडे से बच भी जाते हो ना, साल्मोनेला बैक्टीरिया से बच जाते हो, मान लो आप कच्चे अंडे खा रहे हो, तो नुकसान तो तब भी हो रहा है ना। 50% प्रोटीन आपको मिल नहीं रहा है, 40 टू 50% प्रोटीन आपको मिल नहीं रहा है। उसके अलावा बायोटिन एब्जॉर्प्शन जो कि आपके बालों के लिए अच्छा है, बाल झड़ रहे हैं आपके, क्यों झड़ रहे हैं? बायोटिन की कमी से। एक तो बायोटिन की कमी वैसे ही है, ऊपर से कच्चे अंडे आप खा रहे हो तो वो जो थोड़ा बहुत बायोटिन है आपके बालों को बचा के रखा है जिसने, एविडिन जाके उसको भी पकड़ लेता है, और फिर आप दोनों तरफ से जाते हो, जो बायोटिन आपकी बॉडी में है वो भी ब्लॉक हो गया है डाइजेस्ट होने से, एब्जॉर्ब होने से, और बाल तो वैसे झड़ ही रहे हैं, स्किन रिलेटेड इशू तो पहले से ही हैं। तो भाई उबाल के खाओ, सिर्फ इतना कहना है। ऑमलेट बना के खाओ, स्क्रैम्बल खाओ, हाफ फ्राई तक चलेगा, हाफ फ्राई भी खाओ तब भी बैक्टीरिया किल हो जाता है। लेकिन अगर आप कच्चे खा रहे हो तो भाई ये ये प्रॉब्लम है, बहुत सारे इशू हैं, आपको 50% प्रोटीन मिलेगा नहीं, आपको डायरिया होने के चांसेस हैं, हॉस्पिटल तक जाना पड़ सकता है, और आपकी बॉडी में बायोटिन एब्जॉर्ब नहीं होगा। आई होप चीज़ें क्लियर हो गई होंगी। किसी भी तरीके का क्वेश्चन है, कंफ्यूजन है अंडे से रिलेटेड या फिर किसी भी चीज़ से related, the same name YOURFITNESSTORIES के नाम से मेरा इंस्टाग्राम अकाउंट है, लिंक है डिस्क्रिप्शन में, आप लोग DM करो। मिलता हूं आप सभी लोगों से नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम। This is Shivam Dubey signing out from YOURFITNESSTORIES. Bye.